हे दोस्तों, this is Mukesh. Well, आज के हम लोग जानने वाले हैं एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी वाले वर्ड, जो अक्सर हम लोग अपने डेली कन्वर्सेशन में काफ़ी यूज करते हैं। वेल, मैं आप लोग को बता दूं इस वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं। ज़्यादातर या आमतौर पर, हमेशा, उसके बाद हम लोग सीखने वाले हैं बहुत बार या कई बार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। फिर जानेंगे हम लोग अक्सर, अक्सर या कई बार इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, और कभी कभी या कभी कभार। तो इन सभी एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी वाले वर्ड हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहे। और उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, if you haven't subscribe my channel yet so please subscribe it so that you will get my every notification on time and do not forget to click the bell icon. Well दोस्तों, हम लोग पहला वर्ड सीखने जा रहे हैं ओकेजनली। ओकेजनली, अकेजनली या ओकेजनली दोनों पढ़ते हैं। वेल, इसका हिंदी में मीनिंग होता है कभी कभार। कोई काम हम लोग कभी कभार बोलते हैं ना, तो वहाँ पर हम लोग यूज करते हैं ओकेजनली। सेंटेंस से आपको बेटर समझ में आएगा। वह कभी कभार मुझसे मिलने आता था। वह कभी कभार मुझसे मिलने आता था। वेल, ऐसे सेंटेंस हम लोग यूज टू या वुड की मदद से बनाते हैं। तो आइए देख लेते हैं। He used to come to meet me occasionally, या वुड से भी बोल सकते हैं he would come to meet me occasionally. इस तरीके से। मैं कभी कभार फिल्म देखता हूँ, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I watch film occasionally. I watch film occasionally. हमें कभी कभार मिलना चाहिए, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे we should meet occasionally. We should meet occasionally. Next sentence को देखते हैं। मैं कभी कभार घर पे खिचड़ी बनाता हूँ, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I cook stew at home occasionally. I cook stew at home occasionally. Well, खिचड़ी को बोलते हैं स्ट्यू। नेक्स्ट सेंटेंस, कभी कभार ऐसा हो जाता है, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे it happens occasionally. It happens occasionally. कभी कभी ऐसा होता है। वेल, अब बात करते हैं नेक्स्ट वर्ड का। वेल, हमारा नेक्स्ट वर्ड है कभी कभी। कभी कभी इसको इंग्लिश में बोलते हैं समटाइम्स। समटाइम्स। सेंटेंस देखिए, कभी कभी वो बहुत अकेला महसूस करता है। वेल, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे sometimes he feels very lonely. Sometimes he feels very lonely. Next sentence को देखते हैं। कभी कभी मैं मॉल जाता हूँ। I go to mall sometimes. I go to mall sometimes. इसको लास्ट में भी राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, कभी कभी मैं अपना होमवर्क बनाना भूल जाता हूँ। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे sometimes I forgot to do my homework. Sometimes I forgot to do my homework. Next sentence, कभी कभी वो जल्दी जगता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे sometimes he wakes up early. Sometimes he wakes up early. अब नेक्स्ट वर्ड को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बहुत बार। बहुत बार को इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीक्वेंटली। फ्रीक्वेंटली। सेंटेंस देखते हैं, वह बहुत बार खाना खाती है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे she takes food frequently. She takes food frequently. Next sentence, मैं यह गाना बहुत बार सुनता हूँ। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I listen this song frequently. I listen this song frequently. Next sentence, वह बहुत बार वहाँ जाता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he goes there frequently. He goes there frequently. मैं उससे मिलने बहुत बार गया लेकिन उसने मुझसे बात नहीं की। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I went to meet her frequently but she didn't talk to me. I went to meet her frequently but she didn't talk to me. आइए अब नेक्स्ट वर्ड को देखते हैं। वेल, हमारा नेक्स्ट वर्ड है कई बार या अक्सर। अक्सर को इंग्लिश में बोलते हैं ऑफन। इसको ऑप्टन भी पढ़ा जाता है, बट मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा इसको ऑफन प्रोनाउंस कीजिएगा, ज़्यादा बेटर होगा। मैं अक्सर तुम्हें याद करता हूँ, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I often think of you. I often think of you. Next sentence को देखते हैं, तुम अक्सर घूमने जाते हो। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे you often go to wander. You often go to roam. Roam भी बोल सकते हैं और वंडर भी बोल सकते हैं, दोनों का मतलब होता है घूमना। वह अक्सर मुझसे बात करती थी, ये पुरानी हैबिट को बता रहे हैं, तो इसको यूज टू या वुड की मदद से बनाएंगे। She would often talk to me. She would often talk to me. अगर यूज टू से बोलेंगे तो she used to often talk to me. She used to often talk to me. Next sentence को देखते हैं, हमें और ज़्यादा मिलना चाहिए। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे we should meet more often. We should meet more often. अब नेक्स्ट वर्ड को देखते हैं। वेल, हमारा नेक्स्ट वर्ड है आमतौर पर या ज़्यादातर। आमतौर पर या ज़्यादातर, इसको इंग्लिश में बोलते हैं यूजुअली। यूजुअली। सेंटेंस को देखिए, मैं ज़्यादातर अपना होमवर्क रात को करता हूँ या मैं ज़्यादातर अपना होमवर्क रात को बनाता हूँ। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I usually do my homework at night. I usually do my homework at night. Next sentence, आमतौर पर वह धीरे धीरे लिखता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he usually write slowly. He usually write slowly. मैं ज़्यादातर या आमतौर पर रविवार को नहीं पढ़ाता हूँ। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I don't usually teach on Sunday. I don't usually teach on Sunday. Next sentence, ज़्यादातर वो मुझसे बात नहीं करता है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he doesn't usually talk to me. He doesn't usually talk to me. अब हम लोग आज आखिरी वर्ड को देख लेते हैं, हमेशा। हमेशा को इंग्लिश में बोलते हैं ऑलवेज। सेंटेंस देखते हैं, मैं हमेशा सच बोलता हूँ। I always speak the truth. I always speak the truth. Next sentence, well हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है हमें हमेशा गरीबों की मदद करनी चाहिए। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे we should always help the poor. We should always help the poor. Next sentence, वो हमेशा यहाँ आती है। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे she always comes here. She always comes here. इस तरीके से। नेक्स्ट सेंटेंस को देखते हैं, तुम हमेशा झूठ क्यों बोलते हो। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे why do you always tell a lie. Why do you always tell a lie. सिर्फ लाई से भी काम चल सकता है, why do you always lie, इस तरीके से। हे दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ सेंटेंस देख रहे होंगे, इसको सही से पढ़ करके राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में। यदि कोई गलती कीजिएगा तो मैं करेक्ट करके बता दूंगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, यदि अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी क्लिक कर ले ताकि मेरा रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching video friends, और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा।